Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे। आज मैं शेयर करने वाली हूँ यमी चॉकलेट केक की रेसिपी। इसे हम सूजी से बनाएंगे और साथ में इसमें mango का भी इस्तेमाल करेंगे। फादर्स डे आने वाला है तो उस मौके पर आप इस केक को बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, केक बनाने के लिए मैंने सूजी ले ली है। एक कप सूजी का इस्तेमाल किया है और जो सूजी है आप मोटी या पतली कोई भी ले सकते हैं। तो इसे मैं जार के अंदर डाल लेती हूँ। अगर आपने मोटी सूजी का इस्तेमाल किया है तो एक बार सूजी को जार के अंदर डालकर चर्न कर लीजिए। यहाँ पर सूजी पतली है इसलिए मैंने ऐसे ही ले लिया है। अभी मैंने हाफ जो है दही डाल दी है और साथ ही साथ हाफ कप मैंने शुगर ऐड कर दी है। शुगर जो है आप थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं अगर आप icing नहीं कर रहे हैं तो। अब यहाँ पर हाफ कप ही मैंने oil डाल दिया है। अब चॉकलेट फ्लेवर का केक बना रहे हैं तो इसके अंदर मैंने यहाँ पर Coco powder ऐड कर दिया है। दो बड़े चम्मच ऊपर तक भरकर ऐड किया है और सारी चीज़ों को थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। ऐसा करने से जो Coco powder है ढक्कन पर जाकर चिपकेगा नहीं। और मैंने देखिए इसे ब्लेंड कर लिया है अच्छे से, सारी चीज़ें आपस में मिक्स हो गई हैं। तो अब इसकी हम कंसिस्टेंसी एडजस्ट करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पानी ले लिया है, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। फ़िलहाल मैंने हाफ़ कप जो पानी है वो ऐड किया है और इसे अच्छे से चर्न कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा जो बैटर है बनकर तैयार है। कंसिस्टेंसी भी इसकी ठीक है। तो इसे हम एक बाउल के अंदर निकाल लेते हैं। अच्छे से एक बार फिर से मिक्स कर लेते हैं। अगर कहीं से Coco powder वगैरह मिक्स नहीं हुआ है तो ढककर इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तब तक प्री हीट करने के लिए बर्तन भी सेट कर लेते हैं। तो उसके अंदर मैंने एक रिंग लगाकर बर्तन को प्री हीट होने के लिए ढककर 10 मिनट के लिए रख दिया है। साथ ही में एक बाउल ले लिया है जिसे अच्छे से ग्रीस कर लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर बटर पेपर भी लगा सकते हैं। अब जो हमारा बैटर है 10 मिनट हो गए हैं उसे रखे हुए, अच्छे से सेट हो गया। तो इसके अंदर मैंने 1 टीस्पून baking powder ऐड कर दिया है। इस बैटर के अंदर हम बेकिंग सोडा नहीं डालेंगे, बस baking powder का ही इस्तेमाल करेंगे। और सारी चीज़ों को एक ही दिशा में चलाते हुए क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज मिक्स कर लिया और बैटर को जो है मैंने केक टिन के अंदर डाल दिया है और थोड़ा सा टैप टैप कर लिया है ताकि जो केक है अच्छे से फूला फूला बने। अब यहाँ पर जो हमारा बर्तन है अच्छे से गर्म हो गया है। इसके अंदर मैंने केक टिन को रख दिया और 35 मिनट के करीब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर हम पकाएंगे। आप चेक करके देख सकते हैं बीच बीच में केक को। जब 30 मिनट हो जाए उस टाइम पर चेक करके देख लीजिए। अगर केक पक गया गैस फ्लेम को बंद कर दीजिए, अगर नहीं पका है तो 5 मिनट और पका लीजिए। यहाँ पर ठंडा होने के बाद अच्छे से मैंने केक को डिमोल्ड कर लिया है। जब केक बिल्कुल ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही आपको डिमोल्ड करना है। ये देखिए जो केक है एकदम सॉफ्ट और स्पंजी बनकर तैयार है। अगर आपको केक की icing करनी है तो इसे पहले अच्छे से ठंडा कर लें। तो मैं यहाँ पर केक को डेकोरेट करने के लिए white chocolate का इस्तेमाल करूँगी। तो उसे डबल बॉयलर के मेथड से हम मेल्ट कर लेंगे। जैसे मैंने अभी नीचे पानी बॉईल होने के लिए रख दिया, एक रिंग के ऊपर जो बाउल है उसके अंदर चॉकलेट डाल के रख दी है। तो ये देखिए इस तरीके से मेल्ट हो गया। थोड़ा सा इसे अच्छे से चला लेते हैं। ऐसा करने से एकदम क्रीमी टेक्सचर हो जाएगा white chocolate का और कोई भी लम्स नहीं रहेंगे उसके अंदर। तो देखिए यहाँ पर जो चॉकलेट है अच्छे से मेल्ट हो गई है। यहाँ पर मैंने जो चॉकलेट है आपको अलग मेल्ट करके दिखाई है और जो इसके लिए चॉकलेट है, मैंने अभी हाल ही में आपके साथ एक केक शेयर किया था, उसी की थोड़ी सी मेरे पास चॉकलेट बच गई थी तो उसी का इस्तेमाल करके मैंने यहाँ पर केक को डेकोरेट कर लिया है। उसे बनाने के लिए देखिए यहाँ पर मैंने टू इज़ टू वन के रेशो से जो है ये गनाश कह लीजिए आप बनाकर तैयार किया है। यहाँ पर चॉकलेट जो है एक कटोरी है और आधा कटोरी के करीब मिल्क cream, अमूल की cream जो है वो ऐड की है। और साथ ही में यहाँ पर डार्क चॉकलेट को भी मेल्ट करके ले लिया है। अब देखिए ये mango ले लिए हैं छोटे पीसेस में कटे हुए, इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे इसके अंदर और हमारा जो केक को icing करने के लिए तैयार हो गया है। ये काफ़ी टेस्टी बना था ये, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो icing है बनकर तैयार है। यहाँ पर केक को मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया, आप चाहे तो तीन लेयर भी निकाल सकते हैं। फर्स्ट लेयर को रख लिया है, आप चाहे तो sugar syrup का इस्तेमाल करके इस केक को मॉइस्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं साथ ही साथ बना रही थी और केक भी काफ़ी मॉइस्ट था तो इसलिए मैंने इसे sugar syrup से मॉइस्ट नहीं किया है। अब यहाँ पर डार्क चॉकलेट का मैंने एक लेयर लगा दी है जो कि हमने मेल्ट करके रखी हुई थी। साथ ही जो mango के पीसेस हैं छोटे-छोटे वो रख दिए हैं। अगर आप mango के पीसेस नहीं रखना चाहते तो स्किप कर सकते हैं या फिर mango क्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दूसरा जो लेयर है वो रखेंगे और इसके ऊपर जो हमने अभी white chocolate का मिक्स बनाकर रखा था वो अच्छे से डाल देंगे और थोड़ा सा ड्रिपिंग इफेक्ट देंगे, जैसे पुल मी अप केक में होता है, नीचे की तरफ ड्रिप करता हुआ कुछ उसी तरीके से इसके अंदर इफेक्ट डालेंगे। तो यहाँ पर हमारा बगैर ओ एच पी सीट के पुल मी अप केक बनकर तैयार है। थोड़ा सा chocolate syrup से इसे मैंने डेकोरेट कर दिया है और एक पिन की हेल्प से इस तरीके से डिज़ाइन बना दिया है। आप अपनी पसंद का कोई भी डिज़ाइन यहाँ पर बना सकते हैं। जो सामग्री है वो यही यूज़ कीजिए, काफ़ी बढ़िया जो केक है बनकर तैयार होगा। ये थी इजी recipe, आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।